हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल आप सब बहुत अच्छे से होंगे तो आज हम रेसीपी बनाने वाले हैं वह है सोया केमा, आप में से बहुत हों को तो यह रेसीपी पता भी होगा तो यह बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ही हल्दी है तो चलते हैं हम निकाल लेंगे इसके बाद मैंने इसे एक छोड़े से जार में अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और अब हम इसको साइड पर रख लेंगे पैन को मैंने यहां पर गर्म हो निकली रख दिया है अब हम इसमें मस्टर्ड ओयल आड़ करेंगे आप चाहो तो कोई दूसरा ओयल भी आड़ कर सकते हो तेल को हम आची तरह से गर्म कर लेंगे अब हम इसमें कुछ खड़ी मसाले आड़ करेंगे एक छोटा धाल चिनी का टुकड़ा तीन छोटी लाइची और दो से तीन लाउंग अब इसको हम एक से दो मिनिट तक हलका सा फ्राय कर लेंगे दिमियाज पर करना है अब हम इसमें एक बड़ा टुकड़ा अधा रखा जिसको मैंने चुटा-चुटा में काट लिया है इसमें आड़ करेंगे और चार से पांच लसन के कलिया हम भी आड़ करेंगे इसको भी हमको एक से दो मिनिट तक हलके आज पर फ्राय कर लेना है और इसमें मैंने दो मेडियम सैज प्यास के टुकड़ों को आड़ किया है फैनली चॉपनी करना है थोड़ा मोटा-मोटा काट लिया है मैंने और दो बड़े टमाटर उसको भी मैंने टुकड़ों में काट लिया है इसको हम अच्छी तरह से पका लेंगे प्याज और टामटर को हमको ब्राउन नहीं करना है इसको सिर्फ सॉप्ट करना है इसके बाद हम इसको ग्राइन करके इसका एक पेश्ट तैयर कर लेंगे और ये दिखिए कडाही में तेल गर्म करके हम उसी पेश्ट को इसमें आड़ कर देंगे अब इसको हम धिमियास पे लगातार 10-12 मिनिट तक फ्राइ करेंगे जब तक यह थोड़ा सा सुखाना हो जाए अब हम इसमें सुखे मासाले आट कर लेंगे हाफ टेबूल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबूल स्पून कस्मीरी लाल मिर्च, हाफ टेबूल स्पून चिली पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर, और नमक टेस्ट का अकॉर्डिंग, और थोड़ा सा खड़क पूरी मसाला मैंने यहाँ पर अड़ किया है अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे और धिमियास पे फ्राइ कर लेंगे इसको हमको चलाते रहना है ताकि यह नीचे से लगना जाए इसमें हमको तकरीबन 10-15 मिनट लगेंगे अब हम इसमें जो सोया को हमने ग्रैंड करकर रखा था इसमें आड़ कर लेंगे और अच्छे से मिला लेंगे अब लगभग 15 मिनट हो चुका है और यह दिखिए यह भी हमार अच्छे से फ्राय हो चुका है उपर से हम कुछ कटे हुए धनिया पता इसमें आड़ करेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसमें उपर से तड़का लेगा देंगे पहले तेल को हम गर्म कर लेंगे उसमें थोड़ा सा कस्मीरी लालमेच डालेंगे और कसूरी मेथी डालेंगे और इसको उपर से हम बाड़ करेंगे मेरी रेसिपि अगर आपको अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक, सेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल एकन को भी प्रेस करतीजिएगा ताकि मेरे आने मेले फुटियो के नोटिफिकसन आप तक बहुं सके अब हम इसको सर्फ कर लेंगे उपर से हम आदरा को फाइनली चॉप करके डालेंगे और इसको पुदिरें के पतर से गार्निस करेंगे और उपर से थोड़ा सा सफेद तिल हम इसमें स्प्रिंकल कर लेंगे आप इसको चपाती और पराठो के साथ दिखा सकता है बहुत ही टेस्टी है यह झालेंगे झालेंगे